काफी लोगों के मिक्स ख्यालात रहे हैं इस मूवी को लेकर, कुछ ने अच्छा कहा, कुछ ने बुरा कहा, खासकर इसकी स्पीड को लेकर। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Dune मूवी के बारे में। जो इसकी लेंथ है वो तकरीबन ढाई घंटे के आसपास है। अब इस मूवी की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। कहानी में आगे बढ़ने से पहले इसका टाइम पीरियड बता देता हूं कि मूवी किस टाइम पीरियड को दर्शाती है। इंसान का दस हजार साल बाद क्या होगा, कैसी कैसी टेक्नोलॉजी आ जाती है, तो ये सब चीजें इस भविष्य के ऊपर इसमें दिखाई गई हैं। अब इसमें एक फैमिली दिखाई जाती है, रॉयल फैमिली। अब यहां पर जब ये इंसान जो है वो गैलेक्सी में पहुंच गया, अलग अलग प्लेनेट के ऊपर राज करने लगा है, तो इसमें एक जो रॉयल फैमिली है उसमें एक लड़का होता है जिसका नाम होता है Paul Atreides. अब उसकी स्टोरी उसके पर्सपेक्टिव से दिखाई जाती है कि वो और उसकी फैमिली एक प्लेनेट के ऊपर जाते हैं, इनको कुछ काम दिया होता है। वहां पर जब ये किसी प्लेन उस प्लेनेट पे जाते हैं कुछ मिनरल मिनरल्स निकालने, तो वहां इस फैमिली के ऊपर ऑलरेडी जो रॉयल फैमिली होती है वो बहुत ज्यादा इसके कटास करती हैं, ये क्यों गए, इनको मतलब एक तरीके से हराना चाहते हैं। होती है ना कि भाई दो परिवार या फिर दो अलग अलग शाही लोग होते हैं, वो आपस में एक दूसरे के ऊपर लगते हैं। सेम इसके अंदर भी यही होता है। अब जब ये जाते हैं तो इस प्लेनेट के ऊपर जो लोग रह रहे होते हैं वो भी इनको कुछ खास पसंद नहीं करते हैं। तो ये सारी चीजें जो हैं अब इस मूवी में ये Paul Atreides है वो कैसे सहन करता है, अपनी फैमिली को कैसे बचाता है, अपने आप को कैसे बचाता है, अपने लोगों को कैसे बचाता है, ये वाली स्टोरी दिखाई गई है। अब वो बचा पाता है, नहीं बचा पाता है, क्या क्या सामने इसकी चीजें आती हैं, इंटरेस्टिंग होती हैं या नहीं होती है, तो तब पता चलेगा जब आप इसमें इस मूवी को देखने बैठोगे। देखो काफी लोगों ने कहा कि मूवी काफी ज्यादा स्लो है क्योंकि इसके अंदर धीरे धीरे चीजें हो रही हैं, एकदम से फाइटिंग सीन नहीं है, बहुत टाइम लगा रहा है अगला सीन आने में या फिर कुछ भी चीज होने में, एक्शन होने में बहुत टाइम लगता है। ये काफी लोगों के विचार भी रहे हैं, लेकिन मेरी मानो यार मुझे ये मूवी पसंद आई। मैं जब इसका ट्रेलर देखा था तब से मैं इसको मूवी को देखना चाह रहा था और अंदर से इच्छा थी यार ये कब मूवी आएगी, कब इसको देखूंगा, क्योंकि इस अट्रैक्टिव लगा था इसका ट्रेलर, सीधी सी बात है। तो मुझे तो मूवी अच्छी लगी। हाँ भले ही कई लोग जो है उसको स्लो कहें, लेकिन मुझे कहीं पर भी ये स्लो नहीं लगी। मैं इस मूवी के शुरू से लेकर आखिर तक कनेक्ट रहा। इसकी सिनेमेटोग्राफी देखोगे ना यार, एक नंबर, इतनी जबरदस्त लगती है, इतनी खूबसूरत मूवी लगती है जिस तरीके की चीजें इसमें दिखाई गई हैं। कभी कभी स्लो मोशन के अकॉर्डिंग या फिर कभी जो इसका बैकग्राउंड म्यूजिक है वो इतना बढ़िया तरीके से रिप्रेजेंट किया गया है, देखकर अच्छा लगता है। इतनी हाई फाई मूवी देखने देख रहे हैं और वो फीलिंग हमें महसूस होती है जब इस मूवी को देखते हैं। तो मुझे तो यार मूवी अच्छी लगी। हाँ इसकी स्टोरी भी अच्छी लगी। देखो सिंपल शब्दों में अगर इसकी स्टोरी बताने की कोशिश करूं तो भाई अगर आप ये फ्यूचर का कॉन्सेप्ट हटा देते हो इस मूवी से, तो बात यही है कि इंसान आज भी नहीं सुधरा है, मतलब दस हजार साल बाद भी नहीं सुधरा है, कि वो लड़ रहा है सिर्फ और सिर्फ कुछ चीजों के लिए, अपने आप को ऊपर रखने के लिए। सिंपल यही स्टोरी है जो हमने मूवीज में देखी हुई है, लेकिन इसमें फ्यूचरिस्टिक का जो एक तड़का डाला गया है, फ्यूचर में ये कैसे होंगे, कई कई नई प्रकार की जो चीजें हमारे सामने आती हैं, प्लेनेट आ गए हैं, थोड़ा ये वाला तड़का आ जाता है तो देखने में और मजा आने लगता है। और जो इस मूवी में जो नाम है वो बड़े ही अजीब से हैं यार, उनको याद रखना भी, मुझे Paul Atreides ये नाम याद रखने में भी काफी मशक्कत करनी पड़ी है कि यार इसका नाम याद रखना है, ये मुझे बोलना है, तो नाम को लेकर तो यार देखो थोड़ी बहुत डिफिकल्टी हो सकती है। और ये जो जो मूवी है इसका भी फर्स्ट पार्ट आया, यानी ढाई घंटे जो फर्स्ट पार्ट है, सेकंड पार्ट इस जो मूवी का आएगा जिसके अंदर हमें दिखाया जाएगा Paul Atreides के साथ जो चीजें हुई, जो इसके परिवार के साथ हुई, वो उसका बदला कैसे लेता है, या फिर वो कैसे अपने लोगों को बचाता है, या फिर जो लोगों ने इससे उम्मीदें लगा रखी हैं कि भाई तुम बहुत महान इंसान बनोगे, तुम्हारे बारे में जो भविष्यवाणी की गई थी, या जो लोग वेट कर रहे थे एक ऐसे इंसान के आने का जो तकदीर बदल देगा, तो वो आने वाली मूवी में पता चलेगा। तो मैं तो चाहता हूं कि यार ये मूवी देखना कि भैया अगला पार्ट इसका देखना, क्योंकि मुझे इस मूवी के अंदर इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है। हाँ, कईयों को नहीं हो सकता है इसकी स्पीड को लेकर, इसके स्लो मोशन, मतलब जैसे इसमें स्लो चीजें दिखाई गई हैं उसको लेकर, लेकिन मुझे कहीं पर भी ऐसी आपत्ति नहीं हुई है। तो मेरे लिए तो ये मूवी अच्छी रही। आ, मैं आप लोगों को जरूर रिकमेंडेड करूंगा कि आप जो मतलब ये मूवी देखें। हाँ, थोड़ा बहुत आपके अंदर ये क्यूरियोसिटी रहेगी कि यार दस हजार साल बाद एक आपको देखने को मिलेगा कि जो डायरेक्टर होता है इस मूवी के, जो मेकर्स होते हैं, वो एक सोच दिखाते हैं कि आने वाले टाइम में कैसी कैसी टेक्नोलॉजी हो सकती है। तो एक वो सोच वो देखने को मिलती है ना, तो बड़ा अच्छा लगता है। तो मेरे अंदर तो सबसे बड़ी क्यूरियोसिटी यही थी। तो जरूर जाकर देखिए इस मूवी को। मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा एट आउट ऑफ टेन। अगर ये मूवी आप लोगों ने देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि कैसी लगी। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।